प्यारी साध संगत जी, प्यार से कहिए धन Nirankari ji. आज का हमारा जो विचार है बहुत ही बेहतरीन है। संत महात्माओं की दया, कि दया धर्म का मूल है, पाप मूल अभिमान, तुलसी दया न छोड़िए जब लग घट में प्राण। आओ संत महात्माओं, कहते हैं कि जो दया जो है वो धर्म का मूल है और पाप का मूल जो अभिमान है। तुलसीदास जी कहते हैं कि अंत समय तक हे मानव हमें क्या ना दया नहीं छोड़नी चाहिए। आओ प्यारी साध संगत जी, ये जो दया है ये परमात्मा का एक ऐसा गुण है, ये किसी मार्केट से नहीं मिल सकता, ये हम कहीं से खरीद नहीं सकते। जब ये ईश्वर की कृपा होती है और जब हम अच्छे कार्य करते हैं, जब हम सत्संग सुनते हैं, जब हम संत महात्माओं की चरण धूलि लेते हैं, तो ये ऑटोमेटिक हमारे हृदय के अंदर जो है आ जाती है सदगुरु की कृपा से। तो प्यारी साध संगत जी, आज हमें दया दिखानी है सदगुरु की कृपा से, ना कि not only human but also all animals. हमें जानवरों के ऊपर भी दया दिखानी है, क्योंकि जब हम एक चींटी को यानी उसे जीवन नहीं दे सकते तो हमें मारने का भी कोई अधिकार नहीं है। एक कबीरदास जी ने तो संत महात्मा यहाँ तक कहा है कि बकरी पाती खात है, अरे ताकि काड़ी खाल, और जो नर बकरी खात है ताकि कौन हवाल। आओ संत महात्माओं, साफ साफ चेता दिया कि इंसानों, बकरी तो पत्ते खाती है, लेकिन इंसान की करतूत देखिए, उसकी खाल तक की निकाल लेता है। ए इंसान, तू तो बकरी को ही खा जाता है, तो फिर तेरा परमात्मा के यहाँ क्या हाल होगा? तू कैसे हिसाब देगा? तू कैसे जाएगा परमात्मा के पास में? कौन सा मुंह लेकर के जाएगा? तो आओ संत महात्माओं, फिर हमारे अंदर क्या हुआ? दया तो वहां समाप्त हो गई। ऐसे ही ठीक इसी प्रकार से दास देखता है कि एक घैंसा है जो कि किसान का मित्र होता है। घैंसा वो किसान की बहुत सारी भूमि जोत देता है, लेकिन बदले में लेकिन ये इंसान क्या करता है, ये उसके साथ में क्या करता है, देखिए उस घैंसे को लेते हैं और उस घैंसे को पकड़ के उसमें सुई चुभोते हैं। अरे आपके अंदर यदि सुई चुभोई जाएगी, आओ संत महात्मा हो तो कितनी तकलीफ होती, जीते जी उसके सुई चुभोते हैं और उसकी पुकार परमात्मा के पास जाती है, तो क्या आप बख्श, आपकी बख्शिश हो जाएगी? क्या आपको हक है उसे सुई चुभोने का? क्या आपने उसे जीवन दे दिया? परमात्मा ने उसे जीवन दिया था कि ये मिट्टी को उपजाऊ बनाए, किसान का मित्र बना करके भेजा था। मछली को आदेश दिया था कि तू पानी को साफ करेगी, इसलिए मछली को उत्पन्न कर दिया। ये वो गंदगी मछली की साफ करती है, लेकिन आप कैसे हो जो मछली गंदगी को साफ करती है, आप उसे ही साफ करते चले जा रहे हैं। तो सोचने का विषय है, हम कर क्या रहे हैं, हमारे कैसे क्रियाकलाप हो रहे हैं, क्या हमारे अंदर ह्यूमैनिटी है, क्या हमारे अंदर अभी दया है, क्या हमारे अंदर मर्सी है? अगर नहीं है तो आओ थोड़ा सोच विचार करें। कहीं भी परमात्मा ने किसी को कष्ट नहीं दिया, परमात्मा ने आज लो किसी को कोई परेशानी नहीं दी। परेशानी आती है तो हमारी अपनी तकलीफों के, अपने कर्मों के कारण आती है संत महात्माओं। लेकिन एक इंसान है ये जो अपनी गतिविधियों से, अपनी वाणी से, अपने कार्यों से दूसरे को ठेस पहुंचाता, आहत पहुंचाता, गाली गलौज करता, ये एक इंसान की फितरत है।
तो आओ प्यारी साध संगत जी, हमें सतगुरु के बताए हुए रास्ते पे चलना है। हमें प्राणियों पे, जीव जंतुओं पे, एक दूसरे पे दया दिखाते हुए सतगुरु की जय जयकार करते हुए अपने जीवन को यापन करना है और आगे से आगे अपने सतगुरु का झंडा बुलंद करते चले जाना है। क्योंकि जिसकी औलाद सही होती है, जिसकी औलाद सही होती है उसके माँ बाप का सर ऊपर को होता है, और जिसकी औलाद के तोफेल बुरे होते हैं उसके माँ बाप का सर नीचे को होता है। तो आओ प्यारी साध संगत जी, हमने सतगुरु की कृपा से हम सतगुरु की शरण में आए हैं, तो कोई हमारी ऐसी कोई गतिविधि ना बन जाए जो समाज हमारे पर उंगली उठाना शुरू कर दे। तो इससे पहले ख्याल रखते हुए परमात्मा की कृपा से, सतगुरु की कृपा से हमें अच्छे अच्छे ही काम करते चले जाना है। हमें जो सतगुरु बता रहे हैं हम उन्हीं आदेश उपदेशों पर चलते चले जाना है। प्यारी साध संगत जी, प्यार से कहिए Dhan Nirankar ji.